महानगर एवं आसपास के छेतरों के निवासियों को लीवर रोगों के लच्छड इनके इलाज के विकल्पों तो था जॉइंट रिप्लेस्मेंट सरजरी के बारे में जानकारी देनी के लिए इंद्रपरस्त अपॉलो अस्पताल ने अपॉलो क्लिनिक गुरगपूर के सयोग युः को से शणीवार को एक प्तरकार वारता का इयोजन किया जिसमें इंद्रपरस्त-पउलो हास्पिटल के लिवर Transplant Vibhag के Senior Consultant Dr. Neiro Goel, इंदब्रस्त Apollo Hospital के Senior Consultant Arthropedic Even Joint Replacement Dr. Harwin Tandon ने संयुक प्रेसवार्दा की, विश्वस्वास संगतन की रिपोर्ट के अनुसार हर साल 10 लाख लोगों के लीवर सिरोसिस का निदान किया जाता है और तक्रीबन 2 लाख लोग हर साल लीवर रोगों को चपेट में आ रहे हैं इन में से 25,000 लोगों के जीवन में को लीवर ट्रांस्प्लांट साजरी के द्वारा बचाया जा सकता है लेकिन दुर्बाग से हर सार भारत में सिर्फ अठारा सौही लिवर ट्रांस्प्लांट किये जाते हैं इस समद में गोरकपूर नीज समाधाता से बात करते हुए डॉक्टर नीरव गोईल ने कहा बड़ी के लिए यहां होते हैं हाई डिस को लोरे अपर नीरव गोईल हूँ मैं लिवर ट्रांस्प्लांट विशेश अग्य हूँ इंद्रब्रस्ता पौल्व अस्पताल दिली में यहां पर हम गोरगपूर पूर्वांचल में आके अर महीने अपना यहां उपिड ही कर रहे हैं और लिवर और लिवर संबंदित बिमारियों के बारे में अवेरनेस और जाग्रुत्ता बढ़ाने की कोजिश कर रहे हैं लिवर ट्रांस्प्लांट अंग प्रत्यरोपन की जो यह सरिजरी होती है यह इसमें 90-92% सक्सेस रेट होता है यह उन मरीजों में जरूर रिक्वाइड होती है जिनका लिवर आखरी कागार पर पहुंच गया है बिमारी के कारण लिवर शराब की सेवन के कारण चर्बी जमा होने के कारण कुछ वाइरल इंफेक्शन हैं लाइक हेपटाइटिस बी और हेपटाइटिस सी जिसके वशे से लॉंग स्टैंडिंग बिमारी रहे तो उसे लिवर डैमेज हो जाता है लिवर कैंसर कुछ आटो इम्यून डिजीजेज होती है कि लिवर बोड़ी अपने ही ओर्गन के अगेंस्ट काम करना शुरू कर देती है जिससे लिवर डैमेज हो सकता है और आखरी कागार पर पहुंच सकता है बच्चों में भी ट्रांस्प्रांट की आवशक्ता पड़ती है जिनमें अंध्रूनी पैदाइशी प्रॉब्लम्स हैं लिवर में लिवर की फित की नलकियानी बनी है कॉमनेस्ट बिलिरी अट्रीशा एक बिमारी होती है वो है जिसमें तीन चार महीने पांच महीने तक आते हैं लिवर खराब हो जाता है और बहुत ही अर्ली फेज अफ लाइफ में उनका लिवर ट्रांस्प्रांट करना परता है पचाब के उपाए बहुत सरल हैं क्लीन खाना खाना हेल्दी खाना खाना एक्सरसाइज करना तलीवी चीजें और जंक फूट जो हम कहते हैं उसको जितना हो जके अवाइड करना शराब का सेवन ना करना और तंबाकू और जितने भी गुटका तंबाकू स्मोकिंग ये सार इन सबका सेवन ना करना है अगर सिंपल हेल्दी लाइफ लीट करी जाए और एक्सरसाइज करी जाए यही काफी है लिवर को पूरी जिद्गी बिल्कुल अच्छी कंडिशन में रखने करें